हेलो डियर, स्वागत है आप सभी का G S by Pankaj YouTube channel पे। डियर स्टूडेंट, समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी पीसीएस प्री 2024 के लिए रैपिड फायर रिवीजन यहाँ पे चल रहा था, जिसकी आज जो आपकी क्लास नंबर थर्ड है और ये क्लास जो आपकी मैराथन के रूप में indian Geography की है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, क्योंकि अब आपके पास टाइम बहुत कम बचा हुआ है। आपका समीक्षा सहायक समीक्षा अधिकारी का एग्जाम 11 फरवरी को होने वाला है और पीसीएस का एग्जाम जो है वो आपका 17 मार्च को, और 17 मार्च को ही आपका झारखंड पीसीएस का एग्जाम भी जो है उसकी भी डेट लग चुकी है। तो चलिए यहाँ पे रैपिड फायर रिवीजन करते हैं, क्योंकि आपने पढ़ाई तो जो ऑलरेडी करी ली होगी, अब सिर्फ आपको रिवीजन की ज़रूरत है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए एंड वीडियो को शेयर जरूर कीजिए। वह राज्य जिसकी सीमा भूटान से नहीं लगती वो है मेघालय। ये क्वेश्चन UPPSC जे 2023 में हाल ही में पूछा गया था। भारत के राज्य तटरेखा पर स्थित है 9। कर्क रेखा होकर गुजरती है त्रिपुरा, मिजोरम, पश्चिम बंगाल से। 2021 में पूछा गया UPPSC के द्वारा ही। आगरा और दार्जिलिंग एक ही अक्षांश पर स्थित है, किंतु जनवरी में आगरा का तापमान 16 डिग्री सेल्सियस तथा दार्जिलिंग का तापमान होता है कितना? 4 डिग्री सेल्सियस। संसार का लगभग 2.4% क्षेत्र आता है भारत के अंतर्गत। 2022 में पीसीएस प्री में पूछा गया क्वेश्चन था। भारतीय उपमहाद्वीप का वह देश जहां राष्ट्रपति प्रणाली का शासन है वह है श्रीलंका। भारत में कन्याकुमारी अवस्थित है भूमध्य रेखा के उत्तर में। प्रायद्वीपीय भारत का सबसे दक्षिणी बिंदु कन्याकुमारी स्थित है भूमध्य रेखा के उत्तर में। वह एक शहर जो कर्क रेखा के एकदम समीप है कोलकाता। भारत का वह नगर जो कर्क रेखा के सबसे नजदीक है उदयपुर, त्रिपुरा। कर्क रेखा से निकटतम दूरी पर स्थित नगर है गांधीनगर। वह भारतीय राज्य जो कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है मणिपुर। कितने भारतीय प्रदेशों से होकर कर्क रेखा गुजरती है? 8 प्रदेशों से। 80 डिग्री पूर्वी देशांतर और कर्क रेखा का मिलन बिंदु है मध्य प्रदेश। 10 डिग्री चैनल पृथक करता है अंडमान को निकोबार द्वीप समूह से। भारत की प्रमाणिक माध्यान्ह रेखा कहलाती है 82 डिग्री 30 पूर्वी। यह भारत मानक समय यामोत्तर पर माध्यान्ह है तो 120 डिग्री पूर्वी देशांतर पर स्थानीय समय होगा चौदह बज के तीस यानी कि ढाई बज रहा होगा। भारतीय मानक समय यामोत्तर के सबसे नज़दीक स्थिति शहर है मिर्जापुर। भारतीय मानक समय आईएसटी लिया जाता है प्रयागराज नैनी से। मालदीव के साथ भारत की समुद्री सीमा बनाता है 8 डिग्री चैनल। 9 डिग्री चैनल अवस्थित है लक्षद्वीप और मिनिकॉय के बीच। यदि अरुणाचल प्रदेश में तिरप में सूर्योदय 5 बजे प्रातः आईएसटी पर होता है तो गुजरात के कांडला में सूर्योदय का समय आईएसटी में होगा लगभग सुबह के 7 बज रहे होंगे।
भारत का वह राज्य जहाँ सूरज सबसे पहले दिखाई देता है, अरुणाचल प्रदेश। भारत का सुदूरस्थ दक्षिणी बिंदु है इंदिरा पॉइंट। भारत ने नई सहस्त्राब्दी के सूर्योदय की पहली किरण किस देशांतर पर देखी? तो 92.13 पूर्वी देशांतर पर। भारत का ग्रीनविच कहा जाने वाला स्थान है उज्जैन। रेड क्लिफ लाइन सीमा निर्धारित करती है भारत एवं पाकिस्तान के बीच। डूरंड लाइन किसके साथ भारत की सीमा निर्धारित करती है? अफगानिस्तान के साथ। सूर्य की अनुलब्धि अनुलंबित किरणें कभी नहीं प्राप्त होंगी श्रीनगर को। यदि अरुणाचल प्रदेश में सूर्योदय का समय प्रातः पाँच बजे है तो सौराष्ट्र में सूर्योदय का संभावित समय होगा सुबह के सात बज रहे होंगे। भारत का प्राचीनतम भाग है दक्कन का पठार। भारत का वह राज्य जिसकी तटरेखा सबसे लंबी है वह है गुजरात। सिलवासा राजधानी है दादरा एवं नगर हवेली की। भारत का सबसे बड़ा संघ राज्य जनसंख्या में है दिल्ली। सारनाथ स्थित है उत्तर प्रदेश में। भारत के केंद्र शासित प्रदेशों में से क्षेत्रफल में सबसे बड़ा है लद्दाख, उनहत्तर हज़ार एक सौ छियालीस किलोमीटर स्क्वायर इसका क्षेत्रफल है। उत्तर पूर्व की सात बहनों के परिवार में आठवीं बहन सम्मिलित हुई है सिक्किम। वह राज्य जो तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा है त्रिपुरा। भारत का सबसे छोटा क्षेत्रफल की दृष्टि से केंद्र शासित प्रदेश है लक्षद्वीप। वह शहर नगर जो भारत के किसी राज्य की राजधानी नहीं है गुवाहाटी। मैकमोहन रेखा सीमा रेखा बनाती है भारत एवं चीन के बीच। भारत के वे राज्य संघ जो पाकिस्तान से सीमा बनाते हैं वो हैं पंजाब, जम्मू कश्मीर, राजस्थान तथा गुजरात। भारत का वह राज्य जिसके तीन तरफ अंतर्राष्ट्रीय सीमा है वो है त्रिपुरा। वह राज्य जिसकी सीमा बांग्लादेश और म्यांमार से लगी हुई है मिजोरम। म्यांमार सीमा के सहारे भारतीय राज्यों का उत्तर से दक्षिण का सही क्रम है अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम। सही सुमेलित करने के लिए है UPPSC एई एग्जाम 2021 में पूछा गया था। घोघला जो है ये द्वीप में स्थित है, ब्लू फ्लैग प्रमाणन प्राप्त तट है घोघला। और कौसरकोट कर्नाटक में है, कप्पड़ केरल में और राशीकोंडा आंध्र प्रदेश में। भारत के प्रादेशिक जल क्षेत्र का विस्तार है तट से 12 समुद्री मील तक। भारत का वह राज्य जिससे कर्क रेखा नहीं गुजरती वो है मणिपुर। सुमेलित कीजिए। चंडीगढ़ जो है एक प्रशासनिक नगर है, ठीक है। और शांति निकेतन शैक्षणिक नगर है, धनबाद खनन नगर है और आबू जो है पर्यटक नगर है। सही सुमेलित कीजिए। UPPSC 2023 में पूछा गया क्वेश्चन था पर्वत और पहाड़ से। देवसा दर्रा जो है ये हिमाचल प्रदेश राज्य में है, नीति दर्रा उत्तराखंड में, चांगला दर्रा लद्दाख में और बनिहाल दर्रा जम्मू कश्मीर में है। डोडाबेट्टा चोटी पहाड़ी श्रृंखला पर स्थित है नीलगिरी की पहाड़ियों पे। UPPSC 2023 में पूछा गया था। उत्तराखंड के बागेश्वर जिले में स्थित है हिमालय में त्रिशूल शिखर, ठीक है ना। UPPSC RO ARO mains 2021 में पूछा गया था।
नेक्स्ट है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करने के लिए, क्योंकि ये क्वेश्चन UPPSC प्री एग्जाम 2022 में पूछा गया था। वटेश्वर पहाड़ी जो है ये भागलपुर बिहार में स्थित है वटेश्वर पहाड़ियाँ। बिलारी श्रृंखला जो है कर्नाटक में है, चिन श्रृंखला मणिपुर में और घोसी श्रृंखला जो है घोसी पहाड़ी ये महेंद्रगढ़ महेंद्रगढ़ डिस्ट्रिक्ट हरियाणा में स्थित है। नेक्स्ट है, गुरला मंधाता शिखर स्थित है हिमालय पर। भारत की सबसे दक्षिणी पहाड़ी श्रृंखला है इलायची कॉर्डमम की पहाड़ियाँ, ठीक है। जम्मू और कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है पीर पंजाल श्रृंखला। भारत में खनिज भंडार के रूप में जाना जाता है धारवाड़ क्रम को। यह एक भ्रंशोत्थ पर्वत है जिसका पूर्वी ढाल क्रमशः नीचा होता हुआ पठार है और इसका उत्तरी खंड जो है खंड लावा बेसाल्ट से आच्छादित है। ये सभी कथन संबंधित हैं पश्चिमी घाट से। कंचनजंगा शिखर स्थित है भारत में। अक्साई चिन्ह का भाग है लद्दाख पठार का। हिमालय पर्यायवाची है महान धन हिमालय। पीर पंजाल श्रेणी पाई जाती है जम्मू एवं कश्मीर में। कुल्लू घाटी जिन पर्वत श्रेणियों के बीच अवस्थित है वे हैं धौलाधार, पीर पंजाल। उत्तर प्रदेशीय हिमाचल का सर्वोच्च शिखर है नंदा देवी। वे पहाड़ियाँ जो पूर्वी घाट एवं पश्चिमी घाट के मिलन स्थल को बनाती हैं नीलगिरी की पहाड़ियाँ। कॉर्डमम की पहाड़ियाँ जिनकी सीमाओं पर स्थित हैं वे हैं केरल और तमिलनाडु। भारतीय प्रायद्वीपीय की सबसे ऊंची चोटी है अनाईमुडी। नागा पर्वत स्थित है जम्मू कश्मीर में। लघु हिमकाल माना गया है 1650 से 1870 ईस्वी को। और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में सबसे अधिक ऊंचाई वाली चोटी है सेंट्रल पीक। कुल्लू घाटी पर्वत श्रेणियों के बीच अवस्थित है धौलाधार तथा पीर पंजाल। सबसे नवीन पर्वत श्रेणी है शिवालिक श्रेणी। धौलाधार तथा पीर पंजाल की महत्वपूर्ण श्रेणियां अवस्थित हैं लघु हिमालय में। नर्मदा तथा तापी नदियां अवस्थित हैं सतपुड़ा की पहाड़ियों पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सही सुमेलित कीजिए राज्य और सबसे ऊंची चोटी। केरल राज्य की सबसे ऊंची ऊंची चोटी जो है वो अनाईमुडी है। नागालैंड की सारामती, उत्तराखंड की नंदा देवी और तमिलनाडु की दोडो बेट्टा। नेक्स्ट है नौकरेक। नौकरेक जो है वो मेघालय मेघालय में है और अगस्त्यमलाई केरल में, नंदा देवी उत्तराखंड में और देहांग दिबांग जो अरुणाचल प्रदेश में है। मैकाल रेंज स्थित है। मैकाल रेंज जो है छत्तीसगढ़ में स्थित है। जास्कर तथा लद्दाख पर्वत श्रेणियों के मध्य अवस्थित है। लेह दंडकारण्य अवस्थित है छत्तीसगढ़ एवं उड़ीसा में। मेघालय का पठार भाग है प्रायद्वीपीय खंड। राजस्थान मरुस्थल अथवा थार मरुस्थल विस्तार है प्लिस्टोसीन एवं अभिनव जमाव का। उत्तर भारत में उप हिमालय क्षेत्र के सहारे फैले समतल मैदान को कहा जाता है भावर का मैदान। पंचनद में सम्मिलित नदी है सिंधु नदी। सिंधु नदी का उद्गम है कैलाश श्रृंखला। वह नदी जो हिमालय की तीनों श्रेणियों को आर पार काटती है सतलज नदी है। दूधगंगा नदी अवस्थित है जम्मू एवं कश्मीर में। किशन गंगा एक सहायक नदी है झेलम की। सोन नदी का वास्तविक स्रोत है शहडोल जिले में अमरकंटक। हिमालय की सभी श्रेणियों को काटने वाली नदी है सतलज नदी। वह नदी जिसका उद्गम भारत में नहीं है सतलज का। व्यास एवं सतलज नदियों के मध्य फैला हुआ है बिष्ट दोआब।
वह नदी जिसमें माजुली माजुली नदी द्वीप स्थित है, वह है ब्रह्मपुत्र। वह नदी पहले गंगा की सहायक नदी थी, वर्तमान में ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है तीस्ता नदी। हिमालय की नदियों का एक प्रमुख गुण है नदी अपहरण। वह नदी जिसके स्रोत बिंदु लगभग एक ही है, ब्रह्मपुत्र और सिंधु। भारतीय गंगा नदी बेसिन का हिस्सा नहीं है, जोंक नदी। फरक्का के बाद गंगा नदी की प्रमुख धारा का नाम क्या, धारा का नाम जाना जाता है पद्मा के नाम से। वह स्थान जहाँ भागीरथी एवं अलकनंदा नदियाँ मिलती हैं देवप्रयाग में। नेक्स्ट है, अध्यारोपित नदी का उदाहरण है चंबल। बेतवा नदी मिलती है यमुना में। वह नदी जिसके तट पर बद्रीनाथ का प्रसिद्ध मंदिर स्थित है अलकनंदा। गंगा नदी का उदाहरण है पूर्ववर्ती अपवाह का। वह नदी जो अपने मार्ग में परिवर्तन करने का कुख्यात है कोसी नदी। वह नदी जिसके तट पर गोरखपुर स्थित है राप्ती नदी के तट पे। गंगा नदी की एकमात्र सहायक नदी जिसका उद्गम मैदान में है वह है गोमती। गंगा की सहायक नदी प्रवाह उत्तरी दिशा में है सोन नदी का। यमुना जो है इसका उद्गम स्थल है यमुनोत्री बंदरपुंछ से। UPPSC प्री 2023 में पूछा गया क्वेश्चन था। और कृष्णा का, कृष्णा नदी का उद्गम स्थल महाबलेश्वर महाराष्ट्र से है। गोदावरी का उद्गम त्र्यंबकेश्वर नासिक से और महानदी का जो है सिहावा पहाड़ी से। जिन राज्यों से होकर गोदावरी नदी बहती है वे हैं महाराष्ट्र, कर्नाटक, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। भारत की सबसे लंबी प्रायद्वीपीय नदी है गोदावरी। भारतीय नदियों में जल ग्रहण क्षेत्र सर्वाधिक है गोदावरी का। कृष्णा नदी की सहायक नदी नहीं है तेल नदी। नेक्स्ट है मालप्रभा जो है कृष्णा की सहायक नदी है, UPPSC प्री 2023 में आया हुआ था। हेमावती जो है कावेरी की सहायक नदी है। मंजरा गोदावरी की और प्राणहिता जो है गोदावरी की सहायक नदी है। वह नदी जो भ्रंश घाटी से प्रवाहित होती है वह ताप्ती नदी, UPPSC जे 2023 में पूछा गया था। नेक्स्ट है गोदावरी, इसकी सहायक नदी है बैनगंगा की, नर्मदा जो है तवा की, कृष्णा दूधगंगा की और कावेरी की हेमावती। ठीक है, वह नदी जो मुल्ताई के पवित्र तालाब टैंक से निकलती है कहलाती है ताप्ती। कोसी नदी का स्रोत स्थित है माउंट एवरेस्ट के दक्षिण में। वह नदी घाटी बेसिन जो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ी है महानदी। वह भारतीय नदी का युग्म जो भ्रंश घाटी से होकर बहती है नर्मदा एवं तापी नदी। नेक्स्ट है रिहंद परियोजना जो है रिहंद नदी पे स्थित है। नागार्जुन सागर परियोजना कृष्णा नदी पे, माता टीला परियोजना बेतवा नदी पे और पोचमपाद परियोजना जो है गोदावरी नदी पे स्थित है। मन्नार की खाड़ी में गिरने वाली नदी है बेंगाई नदी। पश्चिमी वाहिनी नदी जो दो पर्वत श्रेणियों के बीच बहती है नर्मदा नदी। रिफ्ट घाटी हो, होकर बहने वाली नदी है नर्मदा। वह भारतीय नदी जो एस्चुरी बनाती है ताप्ती। अरब सागर में गिरने वाली नदी है ताप्ती। अमरकंटक से उद्गम होने वाली नदी है नर्मदा। नर्मदा प्रवाहित होती है सतपुड़ा श्रेणी और विंध्य श्रेणी के मध्य से।
ज्वार नदमुख बनाने वाली नदी है नर्मदा। कावेरी नदी का उद्गम है ब्रह्मगिरी की पहाड़ियों में। वह नदी जिसे दक्षिण की गंगा कहा जाता है कावेरी। दामोदर जिसकी सहायक नदी है वह है हुगली। भारत की वह नदी जिसे जैविक मरुस्थल कहते हैं दामोदर। दक्षिण भारत की नदियां प्रमुख रूप से अपवाह क्षेत्र तंत्र रखती हैं वृक्षनुमा। दो राज्यों में पहली बार दो नदियों को जोड़ने की परियोजना के संबंध में समझौते के स्मृति पत्र पर हस्ताक्षर किए गए हैं। राज्यों और नदियों के नाम है उत्तर प्रदेश एवं मध्य प्रदेश, कैन एवं बेतवा। हगरी सहायक नदी है तुंगभद्रा की। संकोश नदी सीमा बनाती है असम और एवं अरुणाचल के बीच। वह नदी जो ओडिशा में अपना डेल्टा बनाती है महानदी। दक्कन के पठार में नदियों का प्रवाह होता है पश्चिम से पूर्व की तरफ। गंगा नदी की सहायक नदी है सोन, गोदावरी की मंजरा, कृष्णा की भीमा, यमुना की कैन. विष्णु प्रयाग नदियों के संगम पर स्थित है धौली गंगा और अलकनंदा। धौली स्थित है भुवनेश्वर में, लेह अवस्थित है सिंधु नदी के दाएं तट पे, नासिक अवस्थित है गोदावरी नदी के तट किनारे। औरंगाबाद शहर का पुराना नाम था खिड़की। अहमदाबाद अपनी स्थापना की जयंती मना रहा है छह सौवीं। कोरोमंडल तट पर अवस्थित नगरीय केंद्र है नागापट्टनम। कृष्णा डेल्टा एवं कैप कमोरिन के मध्य स्थित है कोरोमंडल तट। श्रीहरिकोटा द्वीप निकट अवस्थित है पुलिकट झील के और कौरी क्रीक निवेशिका स्थित है कच्छ के रण में। नेक्स्ट है केरल का कुट्टानाड या कुट्टूनाडु प्रसिद्ध है भारत का न्यूनतम ऊंचाई वाला क्षेत्र। वह राज्य जिसमें औसत समुद्र तल के संदर्भ में न्यूनतम ऊंचाई वाला बिंदु स्थित है केरल। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह का एक द्वीप नहीं है अमीनी अमीनी दीवी द्वीप। भारतीय द्वीपों में से वह द्वीप जो भारत एवं श्रीलंका के मध्य है रामेश्वरम। भारत का सर्वाधिक आबादी वाला द्वीप है सालसेट। पाक की खाड़ी अवस्थित है मन्नार की खाड़ी तथा बंगाल की खाड़ी के बीच। बेलिकोंडा समूह किसकी संरचनात्मक हिस्सा है पूर्वी घाट का। वयंत सखा साखोधर कच्छ की खाड़ी में, पिरम जो है खंबात की खाड़ी में, द्वारका अरब सागर तट पे, दीप जो है काठियावाड़ तट पे। भारत में वेरेन ज्वालामुखी द्वीप स्थित है अंडमान द्वीप समूह में। नेक्स्ट है वह द्वीप जो भारतीय तटरेखा के सुदूरवर्ती द्वीप की श्रेणी में आता है मिनिकॉय। केरल तट को इस नाम से भी जाना जाता है मालाबार तट के नाम से। भारत का वह शैल समूह जो अधिकतम मात्रा में कोयला प्रदान करता है गोंडवाना समूह। वेलिकोंडा समूह संरचनात्मक हिस्सा है पूर्वी घाट का। वह हिमनद जो नुब्रा घाटी में स्थित है सियाचिन। चित्रकूट जलप्रपात अवस्थित है छत्तीसगढ़ में। सियाचिन ग्लेशियर विवाद का विषय है भारत पाकिस्तान के बीच। सबसे बड़ा हिमनद है सियाचिन। फूलों की घाटी अवस्थित है उत्तराखंड में। वह हिमनद जो उत्तराखंड के कुमाऊं प्रक्षेत्र में अवस्थित है मिलाम। भारत का लगभग दो तिहाई कोयला पाया जाता है दामोदर घाटी में। नेक्स्ट है शिव समुद्रम जलप्रपात कावेरी नदी और जोग जलप्रपात सारावती नदी, बट्टापराई जलप्रपात पझियारा नदी, धुआंधार जलप्रपात नर्मदा नदी, बूढ़ा घाघ प्रपात स्थित है बूढ़ा नदी पे। हिमाचल प्रदेश मणिकर्ण मणिकर्ण गर्म झरना है। उड़ीसा में तप्त पानी गर्म झरना है।
और उसके बाद महाराष्ट्र में जो है ब्रजेश्वरी गर्म झरना है, राजस्थान में नारायणी गर्म झरना है। तो मणिकर्ण गर्म झरना कहाँ पे है? हिमाचल प्रदेश में। तप्त पानी उड़ीसा में है, बज्जेश्वरी महाराष्ट्र में है और नारायणी जो है राजस्थान में है, ठीक है ना। ये जो है UP R O A R O 2021 में पूछे गए थे प्री में। ये गर्म पानी के झरने हैं जो कि हिमाचल प्रदेश, उड़ीसा, महाराष्ट्र, राजस्थान में, क्रमशः मणिकर्ण, तप्त पानी, ब्रजेश्वरी, नारायणी। नेक्स्ट है ऊष्मागतिकी यानी कि थर्मोडायनेमिक डायनामिकली रूप से कार्बन का सबसे स्थिर रूप है ग्रेफाइट। नेक्स्ट है भारत के जलप्रपात और अवस्थित वरकाना जलप्रपात कर्नाटक राज्य में है, खांदाधार ओडिशा में, बांझाचल केरल में और पलानी जो है हिमाचल प्रदेश में। सर्वाधिक ऊंचाई वाला जलप्रपात कुंचिकल भारत में स्थित है कर्नाटक राज्य में। वह झील जो भारत के दो राज्यों से सीमा साझा करती है पुलिकट झील है। भारतवर्ष में खारे पानी की सबसे बड़ी झील है सांभर। भारत के पूर्वी तट पर स्थित सबसे बड़ी लैगून झील है चिल्का झील। भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है बुलर झील। वह जलाशय जिसमें मध्य प्रदेश में हरसूद नगर जलमग्न हुआ है इंदिरा सागर। रहस्यमय झील कहा जाता है रूपकुंड झील को और मुंबई की मीठी नदी निकलती है बिहार झील से। चिल्का झील स्थित है उड़ीसा में और भारत में फुलहर झील स्थित है उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट है सियाचिन हिमनद जो है नुब्रा घाटी में स्थित है और वेफो हिमनद लोहा घाटी में, बारह सिगरी हिमनदी चंद्र घाटी और सोनापानी हिमनद जो है चंद्रा घाटी लाहौल में। नेक्स्ट है माना दर्रा जो है उत्तराखंड में स्थित है, नीति उत्तराखंड में, दीफू अरुणाचल प्रदेश में और अघिल जो है लद्दाख में। वह कारण जो भारत के उत्तर पश्चिमी भाग में शीत ऋतु में होने वाली वर्षा के लिए उत्तरदायी है पश्चिमी विक्षोभ है। चौराबड़ी ग्लेशियर स्थित है केदारनाथ मंदिर के उत्तर में। भारत का वह राज्य जिसमें नाथुला दर्रा स्थित है सिक्किम में। वह दर्रा जो पश्चिमी घाट पर्वत श्रृंखला में नहीं है खैबर दर्रा। वह दर्रा जिसमें से लेह जाने का रास्ता है जोजिला। नाथुला दर्रा राज्य में स्थित है सिक्किम में। सन 2006 में नाथुला जिन देशों के बीच सीमा पार व्यापार के लिए पुनः खोला गया वह है चीन, भारत और चीन के बीच। रोहतांग दर्रा अवस्थित है हिमाचल प्रदेश में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है UPPSC ए एग्जाम 2011 में पूछा गया था। बनिहाल दर्रा जम्मू कश्मीर में है, रोहतांग दर्रा हिमाचल प्रदेश में, नाथुला दर्रा सिक्किम में और बॉम्डिला दर्रा अरुणाचल प्रदेश में। ये सारे दर्रे 2011 के अनुसार ही हैं। सिपकिला दर्रा जो है हिमाचल प्रदेश में है। भारत में मानसून उत्पत्ति करने वाली पवनें हैं दक्षिण पश्चिमी पवनें, ठीक है। भारत की जलवायु पर प्रभुत्व है मानसून का। भारत का वह राज्य जहां मानसून सबसे पहले पहुंचता है वह है केरल। वर्षा की मात्रा निर्भर करती है तो वायुमंडल में नमी पे। दक्षिण पश्चिमी मानसून काल में सबसे कम वर्षा वाला स्थान है चेन्नई। एक ऐसे क्षेत्र में जहां वार्षिक वर्षा 200 सेंटीमीटर से अधिक होती है और ढलाव पहाड़ी स्थल है। किसकी खेती अभीष्ट होगी, आइडल होगी यहाँ पे? चाय की खेती। उत्तर पूर्वी मानसून से सबसे अधिक वर्षा प्राप्त करने वाला राज्य है तमिलनाडु। वह स्थान जहाँ पर सबसे कम वार्षिक वर्षा होती है लेह। भारत का वह क्षेत्र जहाँ औसत 200 मिलीमीटर वर्षा होती है जम्मू और कश्मीर। भारत में वर्षा का आधिक्य होते हुए भी यह देश प्यासी धरती समझा जाता है। इसका कारण है वर्षा के पानी का तेजी से बह जाना, वर्षा के पानी का शीघ्रता से भाप बनकर उड़ जाना, वर्षा का कुछ थोड़े ही महीनों में तेजी से होना। ठीक है, भारत के उत्तर उत्तरी मैदानों में शीत वर्षा होती है पश्चिमी विक्षोभों द्वारा। कलकत्ता में वायु प्रदूषण में सर्वाधिक योगदान है लघु औद्योगिक इकाइयों का। अधिकतम औसत वार्षिक वर्षा वाला राज्य है केरल। हरियाली योजना संबंधित है जल प्रबंधन से। भारत का वह क्षेत्र जहाँ शीतकाल में वर्षा होती है उत्तर पश्चिमी क्षेत्र है और पुनर्भरण योग्य भौम जल संस्थान में जो है सबसे संपन्न राज्य है पश्चिमी बंगाल। पूर्वी हिमालय की तुलना में ट्री लाइन का ऊंचाई मान पश्चिमी हिमालय में होता है कम। शुष्कता दशा संदर्भित है निम्न आर्द्रता से। भारत में वर्षा की उच्चतम मात्रा वाला स्थान है मशीन मौसिन राम। तड़ित मेघ कहते हैं कपासी वर्षा को। लौटती मानसून से वर्षा होती है कोरोमंडल तट पर। भारतीय मानसून समय समय जो उस समय प्रबल होता है जब ला नीना की भी प्रबल होता है। नेक्स्ट है, अधिकतर रेगिस्तानी पौधे रात के समय पुष्पित होते हैं क्योंकि रेगिस्तानी कीड़े रात के समय सक्रिय होते हैं। भारत में उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन का क्षेत्र है मालाबार तट। भारतीय वन सर्वेक्षण रिपोर्ट्स के अनुसार भारत का वह राज्य जिसमें भौगोलिक क्षेत्र का सर्वाधिक प्रतिशत वन क्षेत्र है मिजोरम। सदाबहार वन पाया जाता है पश्चिमी घाट में। भारत का वह राज्य जहाँ सागवान का वन पाया जाता है मध्य प्रदेश। भारत में अति सघन वनों का सर्वाधिक क्षेत्र जिस राज्य में पाया जाता है वह है अरुणाचल प्रदेश। वृक्षा वृक्षाच्छादित क्षेत्र सर्वाधिक है पूर्वी दक्कन में। वह वृक्ष जो कभी सामाजिक वानिकी में लोकप्रिय था अब एक पारिस्थितिकी आतंकवादी माना गया है यूकेलिप्टस। राष्ट्रीय वन नीति में भारत का कुल भौगोलिक क्षेत्र के कितने प्रतिशत पर वन रखने का लक्ष्य है? एक तिहाई पे। राज्य समूहों में जिसमें वन कुल भौगोलिक क्षेत्र के 75 परसेंट से अधिक क्षेत्र पर आच्छादित हैं अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर और नागालैंड। भारत के कुल क्षेत्रफल में वनों का क्षेत्रफल है इक्कीस पॉइंट इकहत्तर परसेंट। नीलगिरी की मेघ बकरियाँ पाई जाती हैं इराविकुलम राष्ट्रीय पार्क में। वह देश जिसमें कुल भौगोलिक क्षेत्रफल के सत्तर परसेंट भाग पर वन पाए बनाए रखने का संवैधानिक प्रावधान है भूटान। भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्र में सघन वनावरण का परसेंट प्रतिशत है लगभग बारह प्रतिशत। वह राज्य जिसमें का नब्बे प्रतिशत से अधिक क्षेत्र वनाच्छादित है अरुणाचल प्रदेश। सागौन तथा साल उत्पाद हैं उष्णकटिबंधीय शुष्क पतझड़ी वन के। भारत का वह राज्य संघीय क्षेत्र का भौगोलिक क्षेत्रफल का अधिकतम भाग वनाच्छादित है मिजोरम का। भारत में मैंग्रोव वन पाए जाते हैं गंगा डेल्टा में। वह राज्य जिसमें वनाच्छादित भूमि का अधिकतम प्रतिशत मिलता है अरुणाचल प्रदेश में। वह राज्य जिसमें उसके भौगोलिक क्षेत्रफल के प्रतिशत के हिसाब से न्यूनतम वनाच्छादित क्षेत्र है वह है उत्तर प्रदेश।
प्राकृतिक खतरों में खतरों से मनुष्य को नुकसान पहुँचने की सबसे अधिक संभावना होती है अकाल और बाढ़। भारत का वह क्षेत्र जो उच्च तीव्रता की भूकंपीय मेखला में नहीं आता, कर्नाटक पठार। भारतीय उपमहाद्वीप का उत्तर पश्चिमी प्रदेश भूकंपीय ग्रहणशील है, जिसका कारण है प्लेट टेक्टोनिक क्रिया। भारत को भूकंपीय जोखिम अंचलों में विभाजित किया गया है चार। किसी प्रजाति को विलुप्त माना जा सकता है जब वह अपने प्राकृतिक आवास में नहीं देखी गई है पचास वर्ष से। भारत का सबसे अधिक बाढ़ग्रस्त राज्य है बिहार। सर्वाधिक प्राकृतिक आपदाएँ आने वाली, आने वाला राज्य है उड़ीसा। नेक्स्ट है चट्टानों से संबंधित क्वेश्चन जो कि UP PCS R O A R O pre exam 2021 में पूछा गया था। जलोढ़ मिट्टी उत्तर प्रदेश में पाई जाती है, काली मिट्टी महाराष्ट्र में, लाल मिट्टी आंध्र प्रदेश में और मरुस्थलीय मिट्टी जो है राजस्थान में। भारत में नवीनतम चट्टान प्रणाली है गोंडवाना। पुरातत्व चुंबकीय साक्ष्य यह दर्शाता है कि भूतकाल में भारतीय भूखंड किसका है, उत्तर की ओर। मृदा से संबंधित है इंडेफिक, इंडे इडेफिक। बेसाल्ट लावा के उपक्षय उपक्षय के कारण निर्मित होने वाली मिट्टी है रेगुर मिट्टियाँ। शैल तंत्रों में से भारत की कोयला निक्षेपों डिपो, डिपॉजिट्स का प्रमुख स्रोत है गोंडवाना तंत्र। भारत में निम्न शैल तंत्रों में से लौह अयस्क के प्रमुख जमाव पाए जाते हैं धारवाड़ तंत्र में। प्रायद्वीपीय भारत हिमयुगों में से वह युग जिसमें हिमानीकृत हुआ है प्लीस्टोसीन युग, हिमयुग। विंध्य शैलों में जिसके बृहद भंडार पाए जाते हैं वह है चूना पत्थर। शैल का कायांतरित तुल्यमान रूप है शिस्ट। भारत का सर्वाधिक खनिज युक्त शैल तंत्र है धारवाड़ तंत्र। भारत की धारवाड़ चट्टानों की विशेषता है अत्यंत रूपांतरित खनिज पदार्थों से युक्त। काली मिट्टी को जाना जाता है रेगुर के नाम से। वह मृदा जिसको कम सिंचाई की आवश्यकता होती है क्योंकि वह मृदा नमी को रोक रखती है, काली मृदा। काली कपास मिट्टी जानी जाती है रेगुर नाम से। स्वतः कृषि मिट्टी कहा जाता है कपास की काली मिट्टी को। जलोढ़ मिट्टी उत्तर प्रदेश में पाई जाती है। काली मिट्टी महाराष्ट्र में, लैटेराइट मिट्टी केरल, असम में और साथ ही साथ लाल मिट्टी तमिलनाडु में। वह क्षेत्र जो मृदा अपरदन से अत्यधिक प्रभावित है चंबल घाटी। भारत में सबसे अधिक उपजाऊ मृदा है जलोढ़ मृदा। गंगा घाटी में बांगर मिट्टी पाई जाती है बाढ़ की वर्तमान सीमाओं से ऊपर। लैटेराइट मिट्टी मिलती है महाराष्ट्र में। लावा मिट्टी पाई जाती है मालवा पठार में। भारत में सर्वाधिक क्षारीय क्षेत्र पाया जाता है उत्तर प्रदेश राज्य में। भारत में लवणीय मृदा का सर्वाधिक क्षेत्रफल है गुजरात में। वह मिट्टी जिसको जिप्सम द्वारा कृषि के लिए उपयोगी बनाया जाता है क्षारीय मृदा। भारतीय मृदा मृदाओं में जिस सूक्ष्म तत्व की सर्वाधिक कमी है वह है जस्ता। भारत का वह क्षेत्र जहाँ मृदा अपरदन की समस्याएँ गंभीर हैं शिवालिक पहाड़ियों के पाद क्षेत्र में। ह्यूमस उदाहरण है जैविक कोलाइड का। गोंडवाना स्तरों में पाई जाती है प्राकृतिक गैस। घाट प्रभा नहर परियोजना स्थित है कर्नाटक में। उकाई नहर परियोजना स्थित है गुजरात में। नीरा नहर परियोजना स्थित है महाराष्ट्र में और तुलबुल परियोजना स्थित है झेलम नदी पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उकाई परियोजना तापी नदी पे, जायकावाड़ी गोदावरी और खड़कवासला मूथा मयूराक्षी मयूराक्षी में। चेरुथानी बाँध अवस्थित है पेरियार नदी पे और मलमपूजा बाँध स्थित है मलमपूजा नदी पे। कोटेश्वर बाँध बनाया गया है भागीरथी नदी पे। वह राज्य जहाँ सुइल नदी परियोजना चल रही है हिमाचल प्रदेश। भागीरथी नदी पर बनाया गया बाँध बाँध है टेहरी बाँध। गोविंद बल्लभ पंत सागर जलाशय स्थित है उत्तर प्रदेश में। बेतवा नदी पर बनाया गया बाँध है राजघाट बाँध। दामोदर नदी से निकलने वाली नहर है एडन नहर। वह नदी जिस पर टेहरी बाँध का निर्माण उत्तराखंड प्रदेश में किया जा रहा है भागीरथी नदी। सरदार सरोवर योजना से लाभान्वित होने वाले राज्य हैं गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, राजस्थान। नागार्जुन सागर परियोजना जिस नदी पर अवस्थित है वह है कृष्णा नदी। भारत का वह राज्य जहाँ नागार्जुन सागर परियोजना है आंध्र प्रदेश। मीठे पानी की कलसर परियोजना अवस्थित है गुजरात में। वह नदी का परियोजना घाटी परियोजना जिसका लाभ एक से अधिक राज्य को प्राप्त होता है वह है चंबल घाटी परियोजना। उत्तर प्रदेश एवं मध्य प्रदेश राज्यों में संयुक्त राजघाट नदी घाटी परियोजना लागू की गई है बेतवा नदी पे। भारत का वह राज्य जहाँ सर्वाधिक सिंचाई नलकूपों से होती है उत्तर प्रदेश। रणजीत सागर बाँध अवस्थित है रावी नदी पे। तुलबुल परियोजना का संबंध है झेलम नदी से। भारत में भारत में माला नहर तंत्र को प्रस्तावित किया था दिनशा जे दस्तूर ने। वह परियोजना जो तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक का संयुक्त कार्य है तेलुगु गंगा। इंदिरा गांधी नहर का उद्गम स्थल है हरकी बैराज से। गत 25 वर्षों में नलकूप सिंचाई का सर्वाधिक शानदार विकास हुआ है सरयू पार मैदान में। राजस्थान इंदिरा नहर निकलती है सतलज से और रोंगटोंग जल विद्युत परियोजना अवस्थित है हिमाचल प्रदेश में। शिव समुद्रम जल विद्युत परियोजना स्थित है कर्नाटक में। रानी लक्ष्मीबाई बाँध अवस्थित है बेतवा नदी पे और उन दो राज्यों के नाम जिन्होंने किशाऊ बाँध परियोजना हेतु 20 जून 2015 को एक समझौते पर हस्ताक्षर किए, उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश। बगलिहार परियोजना अवस्थित है चिनाब नदी पे और कालपोंग जल विद्युत परियोजना अवस्थित है अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह में। मलगम सिंचाई परियोजना है केरल में और ब्यास नदी के पौंग बाँध के जल का उपयोग करने वाली नदी परियोजना है इंदिरा गांधी नहर परियोजना। सेतु समुद्रम परियोजना जोड़ती है मन्नार की खाड़ी को पाक खाड़ी में। फरक्का बैराज का निर्माण हुआ है हुगली में पर्याप्त जल प्रवाह बनाए रखने हेतु। बकिंघम नहर का मुख्य कार्य है सिंचाई और नौकागमन। बड़े बाँध बनाने का विरोध किया जाता है क्योंकि इससे प्राकृतिक असंतुलन पैदा होता है। सबसे बड़ी सिंचाई परियोजना है भाखड़ा नांगल परियोजना। इंदिरा गांधी नहर के जल का स्रोत है सतलज एवं ब्यास। रुद्रसागर विकास योजना किसकी स्वीकृत योजना आयोग ने जनवरी 2012 में दी है? संबंधित है त्रिपुरा से। जवाहर सागर बाँध स्थित है राजस्थान में और मेटूर बाँध तमिलनाडु में है। हीराकुंड बाँध उड़ीसा में, रिहंद बाँध उत्तर प्रदेश में और कृष्णराज बाँध कर्नाटक में। कोरमा एवं प्रचुर मात्रा में पाया जाता है अभ्रक और दंतेवाड़ा में, छत्तीसगढ़ में दंतेवाड़ा, नुआमुंडी झारखंड में, सुंदर कर्नाटक में, बैलाडीला छत्तीसगढ़ में।
अब यहाँ पे खनिज और खान, तांबा खनिज जो है इसकी खान है तलोजा और तेरेगांव। लोहा अयस्क की बोलाडीला, मैग्नीज की बालाघाट, अभ्रक की नेल्लोर। खान मंत्रालय की वार्षिक रिपोर्ट 2020-21 के अनुसार दो राज्य भारत में लोहा अयस्क के प्रमुख उत्पादक हैं, ओडिशा और छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ में कोरबा का महत्व है एल्युमिनियम उद्योग के कारण। लोहा क्षेत्र है केंद्रमुख। राउरकेला इस्पात संयंत्र को लोहा अयस्क की आपूर्ति होती है क्योंझर से। छोटा नागपुर औद्योगिक क्षेत्र का विकास संबंधित रहा है लोहा अयस्क की खोज से। भारत के निम्न लोहा एवं इस्पात उत्पादक केंद्र में कोयला क्षेत्रों में काफ़ी दूर स्थित है भद्रावती। राजस्थान का लगभग एकाधिकार है जस्ता में और वह राज्य जहाँ तांबा का सबसे अधिक भंडार है राजस्थान। भारत के दो शीर्षस्थ बॉक्साइट उत्पादक राज्य हैं उड़ीसा एवं गुजरात। नेक्स्ट है, भारत की कोयला खानों का पूर्व से पश्चिम दिशा में सत व्यवस्थित क्रम है रानीगंज, बोकारो, विश्रामपुर और आदिलाबाद। भारत में लिग्नाइट कोयला का सबसे बड़ा क्षेत्र है नेवेली। माकुम जो है कोयला क्षेत्र ये अवस्थित है असम में, नामची का अरुणाचल प्रदेश में, गिरिडीह झारखंड में, सोहागपुर मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट है कोयला खदान है और भारत के राज्य, ठीक है ना। झिलमिल जो है कोयला खदान झिलमिल ये छत्तीसगढ़ में है झिलमिल, कर्णपुरा झारखंड में है, रामपुर हिमगिरी उड़ीसा में है और सोहागपुर मध्य प्रदेश में है। रणजीत घाटी जो है कोयला क्षेत्र ये सिक्किम में है, तंदूर तेलंगाना में, बरोरा महाराष्ट्र में और ललमटिया ललमटिया जो है झारखंड में है, ठीक है। गुरु महिषानी गुरु महिषानी जो है लोहा अयस्क के लिए, तलचर कोयला के लिए, जादूगोड़ा यूरेनियम और जावर जो है जस्ता के लिए। भारत में कोयला 2008 से 9 के दो सबसे बड़े उत्पादक राज्य हैं छत्तीसगढ़ और उड़ीसा। विश्रामपुर जिसके खनन के लिए प्रसिद्ध है वह है कोयला। भारत में सर्वाधिक कोयला भंडार पाए जाते हैं उड़ीसा में। भारत के कोयला उत्पादन में छोटा नागपुर का योगदान है लगभग 60 परसेंट। वह राज्य जहाँ लिग्नाइट कोयला के विशालतम भंडार है तमिलनाडु। भारत में टीन का अग्रगण्य उत्पादक है छत्तीसगढ़। कोयले का सर्वाधिक उपयोग होता है ऊर्जा उत्पादन के लिए। नामचिक नामफुक कोयला क्षेत्र भारत में स्थित है अरुणाचल प्रदेश में। भारत में कोयला का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है छत्तीसगढ़। झारिया कोयला क्षेत्र अवस्थित है झारखंड में और भारत में लिग्नाइट कोयले का सर्वाधिक जमा पाया जाता है तमिलनाडु में। भारत में दो अग्रगण्य कोयला उत्पादक राज्य हैं ओडिशा और छत्तीसगढ़। शैल तंत्रों में भारत के कोयला निचलों निच्चियों का प्रमुख स्रोत है गोंडवाना तंत्र। भारत में सर्वाधिक मोटा कोयला स्तर पाया जाता है तो झारिया कोयला क्षेत्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कोयला क्षेत्र और अवस्थिति। तालचेर जो है महानदी घाटी में, कर्णपुरा दामोदर घाटी में, सिंगरौली सोन घाटी में और सिंगरैनी सिंगरेनी गोदावरी घाटी में। भारत में अभ्रक का सबसे प्रमुख उत्पादक राज्य है आंध्र प्रदेश। भारत विश्व में अग्रणी अग्रणी उत्पादक है अभ्रक का। भारत में सबसे बड़ी अभ्रक माइंस जो मेखला पाई जाती है
तो हजारीबाग, गया और मुंगेर में। भारत का वह राज्य जो कच्चे अभ्रक का अग्रणी उत्पादक है आंध्र प्रदेश। भारत में जस्ते का अधिकतम उत्पादन है राजस्थान में और खेतड़ी की खानें जो हैं ये तांबा के लिए प्रसिद्ध हैं। गिरिडीह की कोयला के लिए, सुंदरगढ़ की लोहा के लिए, कोरापुट की बॉक्साइट के लिए।
एक अधात्विक खनिज नहीं है एपेटाइट। भारत में हीरों का सबसे प्रमुख उत्पादक राज्य है मध्य प्रदेश। तेल एवं प्राकृतिक गैस आयोग मुख्यालय है नई दिल्ली में। खनिज अन्वेषण निगम लिमिटेड का नागपुर में। राष्ट्रीय खनिज विकास निगम का हैदराबाद में। राष्ट्रीय एल्युमिनियम कंपनी लिमिटेड का भुवनेश्वर में। चूना पत्थर सीमेंट के लिए, कॉपर तांबा बिजली का सामान, बॉक्साइट हवाई जहाज़ का निर्माण और मैंगनीज इस्पात के लिए।
भारत का वह राज्य जो मैंगनीज का सर्वाधिक उत्पादन करता है मध्य प्रदेश है। भारत में वाणिज्यिक ऊर्जा का प्रधान स्रोत है कोयला। जादूगोड़ा प्रसिद्ध है यूरेनियम के लिए और भारत का सर्वाधिक खनिज युक्त शैल तंत्र है धारवाड़ तंत्र। वह खनिज जिसके उत्पादन में भारत आत्मनिर्भर है ग्रेफाइट। भारत में टिन संसाधन वाला एकमात्र राज्य है छत्तीसगढ़। वह राज्य जिसका क्रोमाइट उत्पादन में लगभग एकाधिकार है उड़ीसा। भारत आपूर्ति में आत्मनिर्भर है थोरियम के। भारत में मोनोजाइट पाया जाता है केरल में। भारत का वह राज्य जो एस्बेस्टस का सर्वाधिक उत्पादक है आंध्र प्रदेश। भारत का वह क्षेत्र जो खनिज भंडार के नाम से जाना जाता है छोटा नागपुर का पठार। भारत का वह राज्य जहाँ जिप्सम प्रचुर मात्रा में उपलब्ध है वह है राजस्थान। तांबा जो है मोसमानी उत्पादन क्षेत्र है और लोहा इसके लिए बादामी पहाड़, मैंगनीज के लिए छिंदवाड़ा और अभ्रक के लिए हजारीबाग।
नेक्स्ट है, वह स्थान जो परमाणु शक्ति स्टेशन के लिए प्रसिद्ध है वो है कुडनकुलम। कुडनकुलम आणविक शक्ति परियोजना अवस्थित है तमिलनाडु में। कल्पक्कम प्रसिद्ध है परमाणु शक्ति संयंत्र के लिए। भारत में कुल उत्पादित विद्युत परमाणु शक्ति का भाग है लगभग 3.3 परसेंट। भारत में प्रचुर मात्रा में उपलब्ध महत्वपूर्ण नाभिकीय ईंधन है थोरियम। कल्पक्कम जो है परमाणु शक्ति केंद्र तमिलनाडु में है, नरोरा उत्तर प्रदेश में, काकरापार गुजरात में, ट्राम्बे महाराष्ट्र में। काकरापार न्यूक्लियर पावर प्लांट और पोखरन जो है परमाणु बम विस्फोटक स्थल है, थुम्बा रॉकेट मोचन केंद्र है और श्रीहरिकोटा उपग्रह मोचन जो है स्टेशन है। भारत के पहले परमाणु शक्ति स्टेशन की स्थापना की गई थी तारापुर महाराष्ट्र में। भारत के कुल विद्युत उत्पादन में परमाणु शक्ति द्वारा विद्युत उत्पादन का भाग है लगभग दो परसेंट। शिव समुद्रम एवं कल्पक्कम क्रमशः महत्वपूर्ण है जल शक्ति एवं नाभिकीय ऊर्जा के लिए। UPPSC प्री 2023 में पूछे गए थे। पवन ऊर्जा की एशिया की सबसे बड़ी परियोजना जिसकी क्षमता 150 मेगावाट की स्थित है तमिलनाडु में, ठीक है। पवन ऊर्जा के उत्पादन में प्रथम स्थान रखने वाला राज्य है तमिलनाडु, ठीक है ना। पवन ऊर्जा में प्रथम स्थान कौन सा राज्य रखता है? तमिलनाडु रखता है। और ये question UP R O A R O pre exam 2013 में पूछा गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सर्वाधिक ज्वारीय शक्ति उत्पादक तटीय क्षेत्र है खंभात के तट। बीना पनकी मल्टी प्रोडक्ट पाइपलाइन परियोजना की कुल लंबाई है तीन सौ छप्पन किलोमीटर। राणा प्रताप सागर राजस्थान संबंधित है पनबिजली ऊर्जा केंद्र के रूप में। भारत में जल विद्युत शक्ति के विकास में अग्रणी अग्रणी राज्य था कर्नाटक। जल विद्युत गृह स्थित है कोयना। भारत का सबसे पुराना जल शक्ति उत्पादन केंद्र है शिव समुद्रम। भारत का वह राज्य जिसकी बिजली की प्रतिष्ठापित क्षमता और उत्पादन में प्रथम स्थान है महाराष्ट्र। भारत में प्रथम जल विद्युत संयंत्र की स्थापना की गई थी दार्जिलिंग में। भारत में प्रथम जल विद्युत पावर स्टेशन स्थापित किया गया था सिंड्रोपांग में। नाथपा झांकड़ी जल विद्युत परियोजना स्थित है सतलज नदी पे और सफ़ेद कोयला कहा जाता है जल विद्युत शक्ति को। समुद्री लहरों से विद्युत बनाने का भारत का पहला संयंत्र अवस्थित है केरल में। कोयला आधारित बिजली संयंत्र जो उत्तर प्रदेश में स्थित है दादरी सिंगरौली। एनटीपीसी की सबसे पुरानी इकाई है सिंगरौली। बाढ़ बिहार में और लारा छत्तीसगढ़, कुडगी कर्नाटक और गाडरवारा मध्य प्रदेश। भारत में प्रमुख शक्ति परियोजनाएँ हैं कोयला आधारित परियोजनाएँ। भारत में ऊर्जा उत्पादन में सर्वाधिक अंश है ऊष्मीय थर्मल ऊर्जा का। रामगुंडम थर् सुपर थर्मल पावर स्टेशन अवस्थित तेलंगाना। भारत में ऊर्जा का सर्वाधिक स्रोत है कोयला। जीवाश्म ईंधन के बाद भारतवर्ष की ऊर्जा आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए दूसरा सबसे महत्वपूर्ण स्रोत है सौर ऊर्जा। भारत में नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत सर्वाधिक संभाव्यता वाला है सौर शक्ति।
अलियाविट क्या आली आवेट तेल क्षेत्र स्थित है गुजरात में। भारत में सबसे अधिक कच्चे तेल का उत्पादक है राजस्थान, गुजरात। भारत का वह राज्य जिसमें कोयली पेट्रोलियम शोधनशाला अवस्थित है गुजरात में। नून नून माटी का तेल शोधक कारखाना अवस्थित है असम राज्य में। भारत में पेट्रोलियम पाए जाने की न्यूनतम संभावना है तेलंगाना में। भारत में अधिकांश प्राकृतिक गैस का उत्पादन किया जाता है बॉम्बे हाई। गुजरात पेट्रोलियम निगम द्वारा गुजरात का वह क्षेत्र जहाँ खनिज तेल के भंडार का पता चला चल रहा है कांडला क्षेत्र। वह राज्य जिसमें पेट्रो रसायन उद्योगों के लिए आदर्श दशाएँ पाई जाती हैं गुजरात में। हजीरा हजीरा उर्वरक कारखाना आधारित है प्राकृतिक गैस के लिए। एच बी जे पाइपलाइन द्वारा प्राकृतिक गैस का परिवहन होता है अंकलेश्वर से। उड़ान एक गैस आधारित शक्ति परियोजना है महाराष्ट्र की। भारत में रासायनिक उर्वरकों के दो बड़े उपभोक्ता हैं उत्तर प्रदेश और आंध्र प्रदेश। वह प्राधिकरण जिसके द्वारा Hazira, Vijapur, Jagdishpur H B J gas pipeline निर्मित की गई है gas authority of India limited के द्वारा। पेट्रो रसायन के उत्पादन का सबसे बड़ा केंद्र स्थित है जामनगर में। भारत में सर्वप्रथम खनिज तेल का कुआँ खोदा गया महाकुंभ में। नवग्राम तेल क्षेत्र स्थित है गुजरात में। अंकलेश्वर प्रसिद्ध है पेट्रोल के भंडारण के लिए। रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड द्वारा भारत का वो भाग जहाँ प्राकृतिक गैस के प्रचुर भंडार का पता लगाया गया है आंध्र अपतटीय क्षेत्र में। गुजरात में जहां हाल ही में तेल पाया गया है वह स्थान है अंकलेश्वर। कोयली जो है तेल शोधनशाला है गुजरात में, बरौनी बिहार में, करनाल हरियाणा में, हल्दिया पश्चिम बंगाल में। पेट्रोल के भंडार हेतु प्रसिद्ध है अंकलेश्वर। हाइड्रोजन ईंधन सेल वाहन रसायनों में से उर्वरक के क्षेत्र में मैदान पैदा करते हैं जल को। वाणिज्यिक ऊर्जा के स्रोत हैं तेल और गैस। वह पेट्रोलियम उत्पादक क्षेत्र जो गुजरात राज्य में स्थित नहीं है, मोरन। भारत का सबसे बड़ा पेट्रोल रसायन कारखाना स्थित है गुजरात में। अहमदाबाद सूती वस्त्र के लिए, राउरकेला लोह इस्पात के लिए, कपूरथला तेल कोच के लिए, रेल कोच के लिए और बरौनी तेल शोधनशाला के लिए। ऑटोमोबाइल्स गुरुग्राम हरियाणा में, एल्युमिनियम अलुपुरम केरल में, पटसन जगदल पश्चिम बंगाल और रेशम जो है चन्नापटना कर्नाटक में। लोहा एवं इस्पात कारखाना जो कच्चे माल क्षेत्र के समीप नहीं है, सेलम। भारत का वह नगर जहां प्रथम कृत्रिम रबर संयंत्र लगाया गया है, पानीपत। भारत में सबसे बड़ी तेल शोधनशाला है जामनगर। वह देश जिसका सहयोग बोकारो इस्पात कारखानों में प्राप्त किया गया है, सोवियत संघ। ठीक है, हिंडोल का स्थापित है रेणुकूट में। भिलाई स्टील प्लांट भारत सरकार तथा किसी एक का संयुक्त क्रम है रूस का। स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया की स्थापना किस वर्ष हुई? तो जनवरी 1973 को, 24 जनवरी 1973 को। भारत सरकार ने एल्युमिनियम कंपनियों में किस एक को नवरत्न स्टेटस प्रदान किया? नालको को। हिंदुस्तान केबल्स फैक्ट्री अवस्थित है रूपनारायणपुर में। वह मसाला जिसको मसालों का राजा कहा जाता है, काली मिर्च को। भारत में केसर मुख्यतः उगाई जाती है कश्मीर में। उर्वरक कारखानों में इफ्को द्वारा संचालित नहीं होता है सिंदरी। ठीक है, नेपानगर जिस उद्योग के लिए जाना जाता है वह है अखबारी कागज। राज्य जिसमें सर्वाधिक कागज मिलें स्थित हैं पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र। भारत में चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है महाराष्ट्र। भारत में चीनी के प्रथम तीन अग्रणी उत्पादक हैं उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक। शक्कर नगर चीनी का एक प्रमुख उत्पादक केंद्र है तेलंगाना। भारत में रबर उद्योग स्थित है पंजाब में। सबसे बड़ा रबर उत्पादक राज्य है केरल। भारत में मिल निर्मित कपड़े का सर्वाधिक उत्पादन प्राप्त होता है गुजरात से। वह उद्योग जो सेवा क्षेत्र सेवा क्षेत्र उद्योग नहीं है, शिक्षा। भारत के लिए सबसे अधिक विदेशी मुद्रा कमाने वाला उद्योग है चाय। भारतीय नौसेना हेतु युद्ध पोतों का निर्माण होता है मझगांव पोत से निर्माण यार्ड में। विश्व में चाय का सबसे बड़ा निर्यातक देश है चीन। भारत का वह राज्य जहां वॉल्क्सवैगन का, जो यूरोप की सबसे बड़ी कार निर्माता है, ने अपना प्रथम निर्माण इकाई स्थापित कर लिया चक्कन पुणे में। वह राज्य जिसे ग्रामीण पर्यटन परियोजनाओं के क्रियान्वयन में सर्वोत्तम राज्य घोषित किया गया सिक्किम। मुंबई पुणे कुर्ला औद्योगिक केंद्र है। कोलकाता हुगली रिसड़ा, अहमदाबाद बड़ोदरा कलोल और मद्रास कोयम्बटूर बेंगलुरु भद्रावती। नीमराणा जो कि टिकाऊ आर्थिक विकास का मॉडल है, अवस्थित है राजस्थान में। मध्य प्रदेश का वह नगर जो कीटनाशक उद्योग हेतु प्रसिद्ध है भोपाल। भारत वह औद्योगिक प्रदेश है जहाँ शिवकाशी केंद्र स्थित है मदुरै कोयम्बटूर बेंगलुरु में। डियर स्टूडेंट्स, इसकी पीडीएफ जो है G S Y Pankaj and U P P C S R O A R O
टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दी गई है, ठीक है। आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो और अपनी जो है रिवीजन को कंटिन्यू कर सकते हो। Thank you.